अस्सलाम वालेकुम मेरे चैनल पे आप सभी का वेलकम. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी आज की रेसिपी है dhokla Vadi. तो चलें जल्दी से इसकी वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये यम्मी सी रेसिपी कैसे रेडी होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dhokla Vadi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी Besan लिया है। ये कटोरी भर के मैंने Besan लिया है। ये भर के कटोरी एक Besan है पूरा। उसके बाद मैंने रवा लिया है। रवा में चार चम्मच, चार छोटे चम्मच Besan में ऐड करूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर बारीक कटे हुए धनिए के पत्ते लिए हैं। थोड़ी सी हल्दी, नमक, लाल मिर्च पाउडर और धनिया ज़ीरा पाउडर। छोटी कटोरी मैंने आधी ली है दही, उसके साथ साथ कड़ी पत्ता, ज़ीरा, राई और सफ़ेद तिल। और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी ले लेंगे थोड़ी सी। यहाँ मैंने दो से तीन हरी मिर्चें ली हैं बारीक कट करके। आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Besan ले लिया है। अब Besan में मैं रवा ऐड कर रही हूँ। तो रवा मैंने चार छोटे चम्मच ऐड किया है। रवा बहुत ज़्यादा अगर मैं ऐड कर दूँगी तो dhokla Vadi जो है वो बहुत ज़्यादा हार्ड और कड़क हो जाएगी। तो इसीलिए मैं इसमें सिर्फ चार चम्मच के करीब ही ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी हल्दी मैं लूँगी। उसके साथ साथ मैं एक छोटा चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक। नमक आप अपनी टेस्ट के हिसाब से रखना। सारी चीज़ें मैं इसमें ऐड कर दूँगी। उसके साथ साथ मैं बारीक कटी हुई हरी मिर्चें भी इसमें ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें दही ऐड कर रही हूँ। एक छोटा चम्मच के करीब मैं यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। धनिए की पत्ती की जो डंडी होती है मैंने उसका पेस्ट बनाया है। तो मैंने थोड़ी सी डंडियाँ ले ली थी, उसमें बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करके मैंने इसका पेस्ट बना लिया, वो भी मैंने इसमें ऐड किया है। अब मैं इसमें दो कटोरी के करीब पानी ऐड कर रही हूँ और इसे अच्छे से मैं फेंट लूँगी। इसे बहुत अच्छे से आपने फेंट लेना है और मिक्स कर लेना है। अच्छे से ये मिक्स हो जाए उसके बाद इसे साइड में रख देते हैं। एक फ्राई पैन ले लिया मैंने, इसमें थोड़ा सा तेल ऐड किया है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा दो छोटे चम्मच के करीब तेल लिया है मैंने। उसके साथ साथ मैं इसमें कड़ी पत्ता, राई, ज़ीरा और सफ़ेद तिल ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, लो फ्लेम पर ही इसे आपने मिक्स करना है और ऐड करना है।
अच्छे से मिक्स कर लें, ऐड कर लें। उसके बाद जो मैंने बारीक कटे हुए धनिए के पत्ते रखे थे वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। लो फ्लेम पर ही इसे भूनना है और इसे इतना ही भूनना है कि धनिए के पत्ते जो है वो ज़्यादा ब्लैक नहीं होना चाहिए, काले नहीं करने हैं। बस हल्का हल्का सा इसे भून लें। लो फ्लेम पर ये हरे ही रहने चाहिए, इसे ब्लैक नहीं करेंगे। अब बेसन का जो मैंने पेस्ट बनाया था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है। इसी तरह इसे लो फ्लेम पर पकाते जाएं, चम्मच की मदद से इसे इस तरह से मिक्स करते जाएं। अच्छे से इसे मिक्स कर लें। ये इसी तरह का गाढ़ा होता जाएगा और गाढ़ा होते होते और गाढ़ा हो जाएगा ये, तब तक इसे पका लेना है। ये देखिए इस तरह का ये हो जाएगा और थोड़ी देर मैं इसे पका लूँगी और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। एक प्लेट ले लें, मैंने इसमें बहुत हल्का सा तेल लगाया है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाना है, बहुत हल्का हल्का लगाना है। ये देखिए बस इतना ही तेल लगाना है। अब जो बैटर मैंने बनाया है वो मैं इस प्लेट पे निकाल लूँगी। इसे प्लेट पर ही सेट कर लेते हैं अच्छे से, थोड़ा सा इसे पतला कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा जाड़ा और मोटा नहीं रखना है, मीडियम रखेंगे इसे। अच्छे से ये सेट हो जाए उसके बाद इसे पूरी तरह से ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के लिए इसे मैं रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए। ये ठंडा हो चुका है, अब मैं इसे कट कर लूँगी। ये आसानी से कट हो जाते हैं, बिल्कुल भी ज़्यादा कड़क और हार्ड नहीं होते हैं। तो इसे कट कर लें, आप जैसा शेप देना चाहते हैं वैसे शेप में इसे कट कर सकते हैं। ये देखिए मैं एक पीस आपको बता रही हूँ। अब मैं इसे शैलो फ्राई कर लूँगी, बहुत ज़्यादा तेल में इसे फ्राई नहीं करना है। एक फ्राई पैन ले लिया मैंने, उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर दिया है। इस तरह से मैं एक एक पीस जो है वो रखती जाऊंगी और इसे फ्राई कर लूँगी। Dhokla Vadi के जो पीसेस हैं उसे अच्छे से पलटते हुए दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेते हैं। इसे मैं हाई से मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई कर रही हूँ। तो इसे अच्छे से फ्राई होने देते हैं एक तरफ से और फिर दूसरी तरफ से इसे पलट लेके दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे।
इसे मैं इसी तरह का गोल्डन कलर दूंगी। बस इसी तरह से इतना ही इसे फ्राई करना है। तो दूसरी साइड भी बस इतना सा कलर दे के मैं इसे निकाल लूँगी। ये अब रेडी हो गए हैं, मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। ये देखिए चारों तरफ से ये अच्छे से पक चुका है। तो मैं अब इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लेती हूँ। बाकी के जो पीसेस हैं वो भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखें, उसके बाद जो है ये पीसेस इसमें ऐड करते जाएं और इसे अच्छे से फ्राई होने दें, medium to high, high to medium flame पर। माशाल्लाह से Dhokla Vadi जो है वो रेडी हो गई है। मैं इसे सर्व कर रही हूँ टमाटो केचप के साथ। आप चाहें तो ग्रीन चटनी या पुदीने की चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। मेरी रेसिपीज़ के वीडियोस देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक कर लें। दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। मैं कल फिर हाज़िर हो जाऊंगी मेरी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।